हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो लेक्चर में। और देखिए आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ये वाला क्वेश्चन सोल्व करेंगे। और देखिए क्वेश्चन के according five one one minus three के समानुपाती परिमाणों के बल किसी वर्ग ए बी सी डी की भुजाओं A B B C C D और डी ए के अनुदिश क्रियाशील है। तो यहाँ पर देखिए forces of magnitude proportional to five one one minus three along the side. तो यहाँ पर देखिए एक स्क्वायर है और उस स्क्वायर में जो साइड्स हैं उनकी जो भुजाएं हैं वर्ग की, उनके अनुदिश यहाँ पर चार बल क्रियाशील हैं। और हमें देखिए दर्शाना है, क्या दर्शाना है कि यहाँ पर निकाय केवल एक बल के तुल्य है। वो बल क्या होता है आपको पता होना चाहिए, आर Resultant Force, परिणामी बल। और यहाँ पर देखिए इसका परिमाण, ये जो भी बल होगा आर, उसका मैग्नीट्यूड, that is हमें आर निकालना है। और कैसे निकालते हैं, under root R X square plus R Y square से। और उसकी जो डायरेक्शन है वो कैसे निकलेगी, tan theta equal R Y upon R X से। और देखिए ये जो क्रिया रेखा का समीकरण है, equation of line of action, X R Y minus Y R X equal to G. तो देखिए ये सब हमें कैलकुलेट करना होगा। आर एक्स आर वाई हम कैलकुलेट करेंगे तो आर हमें मिल जाएगा, टेन थीटा मिल जाएगा। और देखिए ये इक्वेशन फाइंड करने के लिए हमें जी को भी कैलकुलेट करना पड़ेगा। जी का मतलब क्या है यहाँ पर, Moment about ओरिजिन, मूल बिंदु के सापेक्ष आघूर्ण है। चलिए वन बाय वन सभी को हम कैलकुलेट करेंगे। पहले हम डायग्राम बनाएंगे, एक डायग्राम हम बना लेते हैं। देखिए एक स्क्वायर है, ये रहा स्क्वायर, और इसको देखिए कोऑर्डिनेट एक्सिस पे हम लेंगे और ये वाला शीर्ष ए ले लीजिए, ये बी है और ये सी है और ये डी है। ए बी सी डी आप कैसे ही ले सकते हो। यहाँ पर देखिए इसको हम ए बी को आगे बढ़ा दें और इसको हम मान लेंगे एक्स एक्सिस। तो ये देखिए इसको हम एक्स एक्सिस बना देते हैं और यहाँ से देखिए इसको बना देते हैं वाई एक्सिस। ये लीजिए, ये हो जाएगी वाई एक्सिस। और ये पॉइंट था देखिए बी, बी नहीं था, ये था डी। ये लीजिए, तो देखिए ए बी सी डी एक स्क्वायर है, एक वर्ग है। अब यहाँ पर देखिए कुछ फोर्स यहाँ पर इनकी साइड्स के अलोंग एक्टिव है, भुजाओं के अनुदिश क्रियाशील है। और वो कौन कौन से बल हैं देखिए, यहाँ थोड़ा सा डायरेक्शन का आपको ध्यान रखना है। देखिए ए बी, अगर हम बात करें ए बी, ए बी के अलोंग कौन है देखिए फाइव। तो यहाँ पर ए से बी के अलोंग आपको क्या लेना पड़ेगा फाइव। इसको तो हम ओरिजिन ले लेंगे मूल बिंदु, और इसको एक्स अक्ष और इसको वाई अक्ष।
अब यहाँ पर देखिए ए बी के अलोंग हमने पाँच ले लिया, आगे हम बढ़े और बी सी की हम बात करें तो बी सी के अलोंग कितना है वन, और सी डी के, बी सी और सी डी इस दोनों के अलोंग कौन है वन और वन। तो ये देखिए वन मैग्नीट्यूड वाला बी सी और सी डी के अलोंग, यहाँ पर मैग्नीट्यूड इनके प्रोपोर्शनल है, हम यहाँ ऐसा ले सकते हैं। और देखिए यहाँ डी ए, डी ए का मैग्नीट्यूड देखिए ये माइनस थ्री के प्रोपोर्शनल है डी ए, तो डी ए आपको लेना पड़ेगा। देखिए डायरेक्शन ये है, तो ये कितना था देखिए माइनस थ्री। ये आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पर कौन सी साइड के अलोंग कौन सा फोर्स है, फाइव वन वन और minus three, A B B C C D D A, ठीक है, एक ही डायरेक्शन में है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है चारों फोर्स। चलिए अब यहाँ पर देखिए हमें बताना है कि जब भी इस तरह की कोई बात आ जाए जैसे निकाय केवल एक बल के तुल्य है, यहाँ पर निकाय किसी एक सिंगल फोर्स के इक्विवेलेंट है और वो क्या होता है देखिए Resultant, परिणामी बल, यानी आर की बात कही जा रही है। और कभी-कभी इस तरह से भी देखिए क्वेश्चन आ जाता है कि निकाय केवल एक बल युग्म के तुल्य है, किसके तुल्य है, बल युग्म के, यानी वहां पर देखिए हमें एक जी निकाल के दिखाना होगा। इस तरह से देखिए कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अभी बहुत सारे क्वेश्चन हमें सोल्व करने हैं। चलिए तो फिलहाल हम इसी क्वेश्चन की बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फोर्स है, अब हमें यहाँ पर एक बल के तुल्य है, ये देखिए system is equivalent to a single force. Single force का मतलब वही Resultant Force यानी आर हमें कैलकुलेट करना है। फाइंड इट्स मैग्नीट्यूड, वही आर, और इसके अलावा direction and line of action, तो डायरेक्शन टेन थीटा से निकल जाएगी, लाइन ऑफ एक्शन कैसे निकलेगी वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। चलिए तो यहाँ पर ये एक्सिस हम ले लेते हैं, ये ओरिजिन और ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस। तो चलिए मान लीजिए, माना ए क्या है, ओरिजिन है, मूल बिंदु है, तथा ए एक्स व ए वाई क्रमशः एक्स तथा वाई अक्ष है। ये हम मान के चलेंगे। देखिए कोऑर्डिनेट एक्सिस पे लेना पड़ेगा, दो परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में हम कंपोनेंट्स निकालेंगे, उसके बेसिस पे आर एक्स आर वाई मिलेगा और उसके बेस पे हमें मिल जाएगा आर। यदि एक्स तथा वाई अक्षों की दिशा में बलों के वियोजित भागों का योग क्रमशः आर एक्स तथा आर वाई हैं तो क्या होगा? R X and R Y are sum of resolve part along X axis and Y axis, then R X equal, और ये प्रोसेस देखिए मैं बता चुका हूं आपको। तो यहाँ आर एक्स क्या है, सम ऑफ कंपोनेंट्स या सम ऑफ रिजोल्व पार्ट एक ही बात है, sum of components in the direction of X axis of all forces. जितने भी फोर्सेज यहाँ पर एक्टिव है सभी के एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कंपोनेंट्स हमें लेना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले बात करेंगे हम इस फाइव वाले फोर्स की। तो ये वाला फोर्स देखिए एक्स एक्सिस के अलोंग है, तो यहाँ पर देखिए हम क्या लेंगे, देखिए फाइव कोस जीरो। फिर उसके बाद देखिए हम चलेंगे किस पे, वन वाले फोर्स में। तो देखिए वन वाला फोर्स देखिए यहाँ पर एक्स एक्सिस से 90 एंगल पर है, और ये तो आपको पता होना चाहिए सभी 90 एंगल होते हैं, शो करने की कोई जरूरत नहीं है। तो देखिए वन वाला कितने एंगल पे है, देखिए कोस 90। जो भी एंगल आपको लेना है हमेशा एक्स एक्सिस से ही चलना है, इस तरह से आपको चलना पड़ेगा। ये किसी भी फोर्स की डायरेक्शन तक आपको पहुंचना है तो आपको एक्स एक्सिस से ही चलना पड़ेगा, ठीक है। तो इन दोनों डायरेक्शन में देखिए यहीं से चलें तो ये एंगल कितना है 90, 90 ले लिया। अब चलते हैं हम वन पे, ये वाला जो वन है सी डी के अलोंग, ये वाला जो फोर्स है देखिए ये डायरेक्शन एक्स एक्सिस की इधर है, यहाँ से अगर हमें इस डायरेक्शन तक जाना है तो देखिए 180 कवर करना पड़ेगा। कितना कवर करना पड़ेगा, 180। और वैसे भी मैंने आपको बताया है कि इसको आप थोड़ा सा ट्रांसफर कर दीजिए, जैसे ये तो हो गई एक्स एक्सिस की डायरेक्शन, ये जो सी डी की डायरेक्शन है इसको आप यहाँ ट्रांसफर कर दीजिए, जो सी डी की डायरेक्शन है देखिए इस तरफ है, ये सी डी इस तरफ है, तो ये सीधे सीधे क्या हो गया देखिए 180 एंगल पे हो गया। और डायरेक्शन का ध्यान रखना, और वैसे भी अपोजिट डायरेक्शन है, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन उस तरफ है और वाई इसकी डायरेक्शन इस तरफ है, तो सीधे सीधे आपको दिख रहा है यहाँ पे कितना हो गया 180। चलिए तो यहाँ पर ये वाला फोर्स एक्स एक्सिस से कितने एंगल पे होगा, 180 पे। तो जितने भी फोर्स यहाँ पर इस बॉडी पर एक्टिव है हमें क्या करना है, सभी के एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कंपोनेंट हमें लेना है और उनका सम करना है, जोड़ना है, तो आर एक्स हमें मिल जाएगा। चलिए अब यहाँ पर आर वाई को भी हम कैलकुलेट करेंगे, लेकिन एक फोर्स और है, देखिए एक फोर्स और है जिसे हमें यहाँ पर देखिए मेंशन करना पड़ेगा अभी, वो है देखिए माइनस थ्री। अब देखिए इस माइनस थ्री की एक्स एक्सिस से हमें डायरेक्शन देखनी है, तो ये रहा देखिए माइनस थ्री, इसको इस तरह से समझते हैं आप, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दें, ये लीजिए।
ये आगे बढ़ा दिया, ये माइनस थ्री की डायरेक्शन, माइनस थ्री वाले मैग्नीट्यूड का जो भी फोर्स है इस मैग्नीट्यूड का, उसकी डायरेक्शन ये रही। अब देखिए एंगल तो हमें यही देखना है, ये वाला मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं आपको कि एक्स एक्सिस से ही चलना है एंटी क्लॉकवाइज में, और फोर्स की डायरेक्शन बल की दिशा तक पहुंचना है। तो ये एंगल कितना हो जाएगा, देखिए ये 90 तो ये हो जाएगा 270। चलिए तो ये देखिए इसको मैं मिटा देता हूं यहाँ पर, एक्स एक्सिस का इससे अगर एंगल है, और वैसे भी देखिए आपको अगर एंगल देखना है, देखिए ये सपोज कीजिए ये एरो है और आपको देखिए एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाना है, तो अभी भी देखिए आप इस डायरेक्शन में नहीं आए, आपको इतना कवर करना ही पड़ेगा 270 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर ये माइनस थ्री जो है कोस 270 डिग्री। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हम आर एक्स को कैलकुलेट करते हैं, और आर वाई के लिए क्या करोगे, यहाँ पर कोस की जगह हर जगह साइन लिख देना है। एंटी क्लॉकवाइज एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल लेने का यही फायदा है कि जब हम आर वाई निकालेंगे फिर वहां ज़्यादा हमें आ, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करना, सीधे हम आर वाई लिख देंगे, कोस की जगह क्या कर देंगे, साइन कर देंगे, क्योंकि वाई एक्सिस से एंगल जब देखा जाता है तो वहां पर देखिए ये जितने भी एंगल्स हैं वो 90 माइनस पे चले जाएंगे, क्योंकि इस डायरेक्शन से किसी भी फोर्स का एंगल अगर थीटा है तो इस डायरेक्शन से कितना हो जाएगा 90 माइनस थीटा, है ना। जैसे यहाँ पर अगर हम इस माइनस थ्री की बात करें, इसकी बात करें हम माइनस थ्री की, ये माइनस थ्री, देखिए अगर हम एक्स एक्सिस से देखें तो एक्स एक्सिस से कितना इसका 270 डिग्री, और अगर हम वाई एक्सिस से एंगल देखते हैं ये वाला, तो ये देखिए 270 माइनस नाइन्टी, ये बिल्कुल 180 हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए 90 के डिफरेंस पे कोस क्या हो जाता है, साइन में बदल जाता है, ठीक है। ये आपने पढ़ी रखा है, कोस थीटा है, और अगर कोस थीटा माइनस नाइन्टी करेंगे, 90 कम करेंगे तो वो साइन थीटा में बदल जाता है। पिछले क्वेश्चन में ये मैं बता चुका हूँ। चलिए इस कचरे को हटा देते हैं। चलिए तो देखिए यहाँ पर हमने आर एक्स निकाल लिया, अब इसे हम कैलकुलेट कर लेते हैं। कोस जीरो वन ये जीरो हो जाएगा, और कोस पाई की वैल्यू वन एटी माइनस वन, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कोस 270 ये कितना होता है, देखिए जीरो हो जाता है। तो फाइनली देखिए हमें कितना मिलेगा यहाँ पर आर एक्स मिल जाएगा फोर। अब हम क्या निकालेंगे, देखिए आर वाई हमें कैलकुलेट करना है। चलिए आर वाई। अब देखिए यहाँ पर एक डायरेक्शन से एंगल लेने से क्या फ़ायदा है, आप उस तरफ भी ना देखें, सीधे यहाँ पर साइन कर दीजिए, जहाँ जहाँ कोस है वहाँ वहाँ आप साइन कर दीजिए, साइन। और ये लीजिए साइन थीटा हमने कर दिया है, कोस वन साइन आएगा यहाँ भी, sine one eight zero minus three sine two seven zero. और देखिए अगर आप ये वाली ट्रिक यूज नहीं कर सकते तो फिर यहाँ पर एंगल चाहे क्लॉकवाइज मेजर कर लें या फिर एंटी क्लॉकवाइज मेजर कर लें, लेकिन फिर हर बार आपको कोस ही लेना पड़ेगा, यहाँ भी कोस लेना पड़ेगा, यहाँ भी कोस लेना पड़ेगा। लेकिन आप यहाँ पर अगर इस तरह से मेजर करते हो तो कोस की जगह साइन कर सक कर सकते हो। और पिछली क्लास में बता चुका हूँ। देखिए साइन जीरो हो जाता है जीरो प्लस ये हो जाएगा देखिए वन साइन वन एटी जीरो, और यहाँ पर देखिए ये होता है देखिए टू सेवन जीरो, ये होता है माइनस वन, साइन दो सौ सत्तर डिग्री का मान माइनस वन होता है। और यहाँ पर देखिए इसको हम कैलकुलेट करें तो देखिए इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है यहाँ पर थ्री प्लस और plus one that is four, इसकी वैल्यू भी क्या आ रही है फोर आ रही है। अब यहाँ पर देखिए जी को भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं क्योंकि हमें लाइन ऑफ एक्शन भी निकालना है, उसके लिए जी कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो देखिए जी हम किस तरह से कैलकुलेट करें, ये देखिए ये एक नई बात है, अभी तक देखिए हमने ये वाली ट्रिक हमने यूज नहीं की कि हम जी को किस तरह से कैलकुलेट करें, है ना। जी को फाइंड करना भी आपको आना चाहिए। थोड़ा सा स्पेस मैनेज कर लेते हैं, ये लीजिए ये हमने निकाल लिया है आर वाई, आर वाई को भी हमने कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए हमें Moment about ओरिजिन, इस मूल बिंदु ए के सापेक्ष हमें आघूर्ण निकालना है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे पहले वाले एग्जाम्पल में देखिए हमने वहां पर केवल Resultant Force निकाला था और उसकी डायरेक्शन हमने निकाली थी, आर और थीटा का मान निकाला था। यहाँ पर देखिए हमें जी निकालना है, और वैसे देखिए जी की बात नहीं कही गई है यहाँ पर, तो क्रिया रेखा भी ज्ञात कीजिए। किसकी बात कही गई है देखिए क्रिया रेखा, लाइन ऑफ एक्शन। और लाइन ऑफ एक्शन क्या होती है, X R Y minus Y R X equal to G. तो जी तो हमें निकालना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर हम क्या निकालेंगे देखिए, मूल बिंदु के सापेक्ष आघूर्ण, मूल बिंदु के सापेक्ष, और मूल बिंदु कौन है ये भी तो आपको पता होना चाहिए। मूल बिंदु ओरिजिन कौन है देखिए ए, Moment about origin A क्या होगा देखिए, <coughs> जी होगा। तो यहाँ पर देखिए इस जी को हमें कैलकुलेट करना है, तो देखिए कैसे हम कैलकुलेट करें Moment about origin, यानी इस point ए के रेस्पेक्ट में हमें यहाँ पर Moment निकालना है, आघूर्ण निकालना है। तो देखिए यहाँ पर कितने force है, टोटल चार force हैं, सभी का कोई ना कोई आघूर्ण होगा। तो यहाँ पर देखिए हम आघूर्ण किस तरह से निकालेंगे, वन बाई वन देखिए एक एक force हमें लेना है। यहाँ थोड़ा सा आपको डायरेक्शन का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो आघूर्ण होगा कभी धनात्मक होगा कभी ऋणात्मक, तो पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, इसलिए यहाँ डायरेक्शन का ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले देखिए हमें किसके सापेक्ष यहाँ निकालना, इस point, moment about this point, इस बिंदु ए के सापेक्ष हमें आघूर्ण निकालना है। <clears throat> तो हम क्या करें, तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था जिस point के अबाउट में आपको आघूर्ण निकालना है, Moment निकालना है, वहां पे आप एक कील ठोक दें, ठीक है। तो यहाँ आपको देखिए इस point पे इस बॉडी को फिक्स करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए अगर आप इस पाइप की बात करें तो देखिए ये पाइप, इसकी जो क्रिया रेखा है देखिए इसी बिंदु से गुजर रही है। परिणामी की क्रिया रेखा पर अगर कोई बिंदु विद्यमान होता है तो उस बिंदु के सापेक्ष आघूर्ण क्या होता है, जीरो होता है। और मैं, मैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, क्योंकि यहाँ पर इस बल की क्रिया रेखा पर हम इस बिंदु ए से परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखें तो वो जीरो हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए फाइव के साथ हमें क्या लेना पड़ेगा, जीरो। और देखिए कॉन्सेप्ट में मैं काफ़ी डिटेल में आपको बता चुका हूँ, और देखिए इस तरह का एक मैंने डमी सैंपल लेके भी आपको बताया था, ये वाला। यहाँ पर देखिए ये point ओ है और इस ओ के सापेक्ष देखिए हमें क्या निकालना है, Moment निकालना है। तो इस ओ पे देखिए हम फिक्स कर देंगे इसको। देखिए ये ओ पे मैंने इसको फिक्स कर दिया है और यहाँ पर ओ पे फिक्स करने के बाद अगर हम यहाँ पे force लगाते हैं, देखिए कील भी थी उस वक्त मेरे पास, तो यहाँ पर देखिए ये मैं बैक साइड से देखिए इसमें यहाँ पर एक कील लगा देता हूँ। ये पेन मैंने इस तरह से एडजस्ट कर दिया है। यहाँ पर अगर हम force लगाएंगे एफ थ्री के अलोंग, यानी एफ थ्री किससे पास हो रहा है, देखिए point ओ से, यहाँ force लगाएंगे तो देखिए ये रोटेशन नहीं होगा। अगर हम यहाँ force लगाएंगे एफ टू की डायरेक्शन में तो देखिए ये किस तरह से रोटेट हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है। और देखिए एफ वन के अलोंग अगर हम force लगाएंगे तो क्लॉकवाइज रोटेशन हो रहा है। तो देखिए जिस point के सापेक्ष हमें आघूर्ण निकालना होता है वहां पर आप फिक्स कर दीजिए, और उसका तरीका यही है कि आप वहां पर एक कील लगा दीजिए, कील ठोक दें, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये ये फाइव किससे पास हो रहा है, देखिए इसी point से, तो ये जीरो। बल और बल की क्रिया रेखा पर उस बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई, है ना, तो यही तो होता है बल आघूर्ण का सूत्र। और उसके बाद देखिए हम बात करते हैं किसकी, वन की। अब यहाँ पर देखिए वन जो है, वन की जो क्रिया रेखा की बात करें, देखिए वन की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो बीसी है, और इस पर देखिए इस point ए से अगर हम परपेंडिकुलर लें तो वो ए बी के बराबर होगा, तो वन इंटू ए बी।
और यहाँ पर अब इसके चिन्ह की बात करें, इसका साइन क्या होगा, देखिए ये Moment आ गया बल और बल की क्रिया रेखा पर उस बिंदु से लंब की लंबाई जिस बिंदु के सापेक्ष हम आघूर्ण देख रहे हैं। तो यहाँ पर किस बिंदु के सापेक्ष आघूर्ण देख रहे हैं हम, बिंदु ए के सापेक्ष। तो बिंदु ए से हम उस बल वन की क्रिया रेखा यानी बीसी पर हम लंब की लंबाई लें तो वो ए बी आएगी। अब यहाँ पर देखिए कील हमने यहाँ लगा रखी, यहाँ बॉडी को फिक्स कर रखा, यहाँ इस तरफ फोर्स लगाएंगे तो वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में Moment करेगी, और एंटी क्लॉकवाइज अर्थात घड़ी के विपरीत दिशा में अगर बॉडी घूमती है तो उसका आघूर्ण धनात्मक लिया जाता है। तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, प्लस लगा देंगे। चलिए अगला फोर्स कितना है, वन। तो यहाँ इस वन और वन पे देखिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी यहाँ से, वो हो जाएगी देखिए ए डी। अब देखिए हम बात करेंगे इसके साइन की, इसका जो Moment होगा वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, रोटेशन पे डिपेंड करेगा। तो देखिए यहाँ पर हमने बॉडी को फिक्स किया हुआ है, इस डायरेक्शन में फोर्स लगाने पे देखिए बॉडी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ पर रोटेट करेगी, घड़ी के विपरीत दिशा में घूमेगी, तो इसका आघूर्ण भी हम क्या ले लेंगे, धनात्मक हम ले लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे नेक्स्ट फोर्स की, तो ये है देखिए माइनस थ्री। तो देखिए माइनस थ्री इससे पास हो रहा है point ए से, इस बिंदु से गुजर रहा है। देखिए माइनस थ्री की क्रिया रेखा इससे गुजर रही है और हम इसी के सापेक्ष आघूर्ण निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा देखिए जीरो। तो देखिए परिणामी की क्रिया रेखा पर अगर कोई बिंदु होता है और उस बिंदु के सापेक्ष हम आघूर्ण को कैलकुलेट करते हैं तो वो जीरो हो जाएगा, है ना, क्योंकि यहाँ बिंदु ए से अगर हम इस लाइन पे परपेंडिकुलर लें और बिंदु ए तो उसी लाइन पे है तो वो जीरो हो जाएगा परपेंडिकुलर, है ना। तो परिणामी की क्रिया रेखा पर विद्यमान किसी भी बिंदु के सापेक्ष आघूर्ण का मान शून्य होता है। तो यहाँ पर देखिए हम इसे सोल्व कर लें तो फाइनल रिजल्ट हमें क्या मिलेगा, ये जीरो हो जाएगा, लास्ट वाला जीरो। अब यहाँ पर देखिए ए बी और ए डी दोनों आपस में इक्वल हैं। ये देखिए यहाँ पर ये जो वर्ग है, ये जो स्क्वायर है, इसकी जितनी भी भुजाएं वो सब बराबर होती है, तो हम मान लेते हैं सभी किसके इक्वल है, देखिए ए के इक्वल है। तो यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा, देखिए one into A plus one into A, तो देखिए फाइनली क्या मिलेगा हमें, टू ए। और यहाँ पर लिख लीजिए जहाँ ए क्या है, साइड ऑफ स्क्वायर, जहाँ ए क्या है देखिए वर्ग की भुजा है। ये जो भी स्क्वायर है उसकी हमने एक साइड ले ली और ऑल साइड्स आर इक्वल सभी जानते हैं। तो ये भी ए है, सभी डिस्टेंस यहाँ पर ए डी ए बी ये सब क्या है देखिए ए के इक्वल है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने जी को कैलकुलेट किया है। जी की वैल्यू कितनी आई है यहाँ पर टू ए, यानी डबल ऑफ साइड, जो भी वर्ग की भुजा है उससे डबल। अब यहाँ पर देखिए अब जो भी क्वेश्चन में हमें देखिए यहाँ पर कैलकुलेट करना है, जो भी फाइंड करना है, चलते हैं उस पर। तो यहाँ पर बताना है देखिए एक बल के तुल्य है और इसका परिमाण हमें ज्ञात करना है ना, हमें आर हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे देखिए Resultant Force. लिखिए आप Resultant Force.
परिणामी बल हम निकालने जा रहे हैं। तो देखिए परिणामी बल कैसे निकलेगा, आर इक्वल होता क्या है, देखिए root R X square R Y square, और देखिए आर एक्स आर वाई की वैल्यू कितनी आई है, देखिए आर एक्स हमें ये मिला है, आर वाई भी यही मिला है, यानी फोर। चलिए आर एक्स आर वाई की वैल्यू कितनी है, फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन ये हो जाएगा देखिए थर्टी टू, और इसको हम लिख सकते हैं sixteen into two that is four root two. कितना मिला है देखिए फोर रूट टू यूनिट। तो देखिए ये Resultant Force का मैग्नीट्यूड आ गया है, है ना, फोर रूट टू इकाई का बल यहाँ पर देखिए लगेगा, परिणामी बल जो भी होगा। तो ये Resultant हमें मिला है। अब देखिए इसकी हमें डायरेक्शन भी निकालनी है, क्वेश्चन पे चलें, परिमाण निकाल लिया, डायरेक्शन, डायरेक्शन की हम बात करें दिशा की, तो देखिए दिशा भी हमें कैलकुलेट करना है। तो अगला जो हमारा टारगेट है वो है देखिए परिणामी बल की दिशा, direction of resultant force, direction of resultant force. तो देखिए परिणामी बल की दिशा हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए परिणामी जो बल है, मान लीजिए परिणामी बल ये रहा, तो यहाँ पर देखिए सपोज कीजिए ये Resultant Force है, कहीं भी आप इसे बना सकते हो, और ये Resultant Force देखिए इस एक्स एक्सिस से कितने एंगल पर है, थीटा, और ये जो Resultant Force है यही तो है आर। डायग्राम में कहीं भी ले सकते हो इसको, और नहीं भी लो तो कॉमन सी बात है, शो कर दो तो भी ठीक है। तो देखिए परिणामी बल की दिशा हमें निकालना है, तो आप इस तरह से एक बार Resultant Force को कहीं भी एडजस्ट कर लीजिए और थीटा को भी शो कर दीजिए डायग्राम में, और उसके बाद देखिए यहाँ पर हम दिशा निकालेंगे। तो पहले लिखना पड़ेगा यदि परिणामी आर किसके साथ, देखिए ए एक्स, ए एक्स का मतलब क्या है, ये भुजा ए बी की हम बात करेंगे, या फिर डायरेक्ट आप तो लिख लीजिए, यदि परिणामी बल आर ए एक्स के साथ थीटा कोण बनाता है, resultant R making an angle theta to the line A X.
then tan theta equal, और ये देखिए मैं बता चुका हूँ आपको R Y upon R X equal to four upon four equal one implies that theta equal forty five. तो देखिए यहाँ पर ये जो परिणामी बल की जो क्रिया रेखा है कितने डिग्री पर, इस एक्स अक्ष से, यानी ये जो भुजा है, ये जो साइड है ए बी, इस साइड से 45 एंगल पर देखिए एक्टिव है। तो परिणामी बल की क्रिया रेखा इस वर्ग की भुजा ए बी से 45 डिग्री के कोण पर क्रियाशील है। ठीक है, तो यही हमें बताना है। देखिए जो पूछा जाए वही आपको बताना है। ठीक है, ज़्यादा एक्स्ट्रा कोई बातें हमें नहीं करना है यहाँ पर, और कोई ज़्यादा एक्सप्लेनेशन भी नहीं देना है, है ना। सेलेक्टेड जो भी यहाँ पर देखिए मैग्नीट्यूड पूछा था हमने निकाल दिया, डायरेक्शन निकाल दिया, लाइन ऑफ एक्शन क्रिया रेखा भी ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए क्रिया रेखा हम किस तरह से फाइंड करें, और आपको मैं बता चुका हूँ क्रिया रेखा होती क्या है। चलिए लिखें आप क्रिया रेखा का समीकरण, लाइन ऑफ एक्शन, क्रिया रेखा। और देखिए ये किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, we know that equation of line of action, क्रिया रेखा का समीकरण क्या होगा, equation of line of action क्या होता है, देखिए X R Y Y R X equal to G. और देखिए जी को हमने इसी के लिए कैलकुलेट किया है, यहाँ पर जी हमने क्यों निकाला है, ये जो भी हमने Moment निकाला है टू है, वो इसी वजह से निकाला है कि यहाँ पर देखिए हमें रिक्वायरमेंट होगी, यहाँ पर जी की वैल्यू की हमें ज़रूरत पड़ेगी, है ना। जब भी क्रिया रेखा का समीकरण निकालते हैं तो जी हमें निकालना होता है। तो चलिए एक्स आर वाई, ये आर वाई कितना है देखिए यहाँ फोर है, और यहाँ देखिए फोर वाई, दोनों की वैल्यू फोर है देखिए आर एक्स आर वाई की, और इक्वल टू जी, जी कितना मिला हमें टू ए के इक्वल हमें मिला है। तो देखिए यहाँ पर जो फाइनल हमें इक्वेशन ऑफ लाइन हमें मिलेगी तो वो क्या मिलेगी, चलिए नेक्स्ट पेज पे ले लेते हैं हम इसको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हम दो से कैंसिल कर देंगे तो नेक्स्ट पेज पे हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, टू हम कॉमन ले लेंगे, तो देखिए two x minus two y equal to A, क्या कहेंगे, जो कि परिणामी बल की क्रिया रेखा का समीकरण है। और देखिए यहाँ पर ये मूल बिंदु से कितनी दूर क्रियाशील है, मूल बिंदु से कितनी दूरी पर है, distance from origin to line of action. तो यहाँ पर देखिए जो ओरिजिन है, देखिए डायग्राम पे चलना ज़्यादा बेस्ट रहेगा। देखिए यहाँ इस point ए से अगर यहाँ अगर ये डिस्टेंस निकालें तो मैंने आपको बताया था ये क्या होती है, जी बाई आर. कितनी होती है, जी बाई आर. तो आप चाहें तो यहाँ पर इसकी डिस्टेंस भी शो कर सकते हो। वैसे उसने देखिए लाइन ऑफ इक्वेशन को पूछा है कि परिणामी की क्रिया रेखा क्या है, वो हम निकाल चुके हैं। क्या लिखेंगे, यह है क्रिया रेखा मूल बिंदु, मूल बिंदु हमने क्या माना था, देखिए मूल बिंदु ए से, देखिए G by R, G by R का मतलब क्या है, यहाँ पर जी कितना है देखिए टू ए और आर कितना है देखिए यहाँ पर आर भी हमने निकाला है, कहाँ गया देखिए आर, वो रहा देखिए फोर रूट टू। तो यहाँ पर हम ले लेंगे फोर रूट टू। तो यहाँ पर देखिए A upon two root two दूरी पर है, ये लीजिए। और हमने इसकी और लोकेशन बता दी, तो यहाँ पर देखिए कितनी डिस्टेंस पर है। और वैसे भी देखिए इस फॉर्मूले की भी ज़रूरत नहीं है, ये लाइन ऑफ इक्वेशन है और इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस आप निकालिए, जीरो जीरो से आप डिस्टेंस निकालिए, इसमें पुट कर दीजिए zero minus zero minus A upon under root X के कोफिशिएंट का स्क्वायर और वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर, ये लीजिए। तो ये मोड लगा देंगे, डिस्टेंस है तो ये मिलेगी देखिए A upon two root two. देखिए टू डायमेंशन ज्योमेट्री, तो वहाँ पर देखिए अगर हमें कोई इक्वेशन हमें मिल जाती है तो हम किसी point से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम निकाल लेते हैं, है ना। जब रेखा का समीकरण हमें मिल जाता है तो किसी भी बिंदु से हम क्या निकाल सकते हैं, लंबवत दूरी हम निकाल सकते हैं। और देखिए ये बात देखिए मैं बता चुका हूँ आपको पहले भी। और अगर देखिए यहाँ तो इतना ज़्यादा खैर ज्योमेट्री यूज़ होगी नहीं। अगर आपको देखिए बल की जो क्रिया रेखा है उसकी मूल बिंदु से दूरी अगर आपको निकालना है तो जी में आर का भाग लगा दे लगा दीजिए, जी बाई आर को आप कैलकुलेट कर लीजिए। तो यहाँ पर जी बाई आर की वैल्यू कितनी मिली है हमें, A upon two root two. और यही देखिए परिणामी बल की जो क्रिया रेखा है उसकी मूल बिंदु से दूरी है। तो यहाँ पर देखिए A upon two root two क्या होगी, ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक की, ये है देखिए A by two root two, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसी के साथ ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर हमने देखिए परिणामी बल की क्रिया रेखा कितने एंगल पर है, 45 डिग्री पे है, क्योंकि यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने हर एक बात बता दी है। ये हमने एक्स एक्सिस ली थी, ये वाई एक्सिस ली थी, ये Resultant Force, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो फोर रूट टू है। ये कितने एंगल पे है, ये है यहाँ पर ए एक्स से 45 एंगल पे है, कितने पे है देखिए 45 एंगल पे। और इसके अलावा देखिए यहाँ से यहाँ तक ओरिजिन से कितनी डिस्टेंस पर है, इतनी डिस्टेंस पर है।
ठीक है, तो देखिए ये दो तीन बातें ही हमसे पूछी गई है, Resultant Force क्या है और उसकी डायरेक्शन क्या है और उसका इक्वेशन क्या है। इक्वेशन भी हमने निकाल दिया है two x minus two y equal to A, और ए क्या है यहाँ पर, जो भी स्क्वायर है उसकी साइड, वर्ग की भुजा है। चलिए तो देखिए इस क्वेश्चन में जितना हमसे पूछा गया था हमने यहाँ पर देखिए उसे कंप्लीट कर लिया है और देखिए इसी के साथ देखिए ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। मिलते हैं फिर नए किसी क्वेश्चन में। Thank you so much.